नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि Camp D3 Tablet का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, Camp D3 Tablet को कैसे लेना चाहिए, और Camp D3 Tablet की वज़ा से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि Camp D3 टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन व्यक्तियों के लिए Camp D3 टैबलेट को लेना जरूरी होता है और किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है हमारे शरीर में दातों और हडियों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम बेहत ही जरूरी होता है हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हडियों और दातों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है, तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है, जिसकी वज़ा से धीरे धीरे हड्डियां और दान्त कमजोर होने लग जाते हैं. हड्डिया कमजोर होने की वज़ा से हड्डियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है, कैल्शियम की कमी की वज़ा से दातों की जड़े कमजोर हो जाती है, और दान्त भंगुर होकर तूटने लगते हैं, और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दातों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है कैल्शियम की कमी की वज़ा से बच्चों में रिकित्स हो सकता है और 19 साल से अधिक उम्र के व्यक्तिय में osteomalacia और osteoporosis होने का रिस्क अधिक हो जाता है osteoporosis एक हड्यों का रोग है जिसमें हड्या बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है जिसकी वज़ा से हड्यों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी fracture हो सकता है शरीर में calcium की कमी होने पर शरीर की हड्यों और जोडों में दर्द रहने की समस्या भी हो सकती है calcium के साथ vitamin D भी लेना जरूरी होता है शरीर में vitamin D की कमी होने पर भी calcium की कमी हो सकती है क्योंकि vitamin D शरीर में calcium के अवशोशन में मदद करता है और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वज़ा से शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है. अगर आप कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए अकेले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स ले रहे हैं, तो ऐसी स्थिती में आपके द्वारा लिए जाने वाले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स बेकार हैं, क्योंकि विटामिन D के बिना आपके शरीर में कैल्शियम का अवशोशन और आपके द्वारा लिए जाने वाले कैलशियम के सुप्लिमेंट्स पेशाप के जरिये शरीर से बाहर निकल जाएंगे। स्लिए कैलशियम और विटामिन D को एक साथ लेना जरूरी होता है। Camp D3 टैबलेट में कैल्शियम के साथ साथ विटामिन D भी होता है। इसलिए आपको विटामिन D के सप्लिमेंट्स अलग से लेने की ज़रूरत नहीं होती है। दोस्तों अगर आपको विडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया विडियो को लाइक करना वर चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिसकस करेंगे की Camp D3 टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है। Camp D3 टैबलेट का उपयोग शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर, हड्यों में फ्रैक्चर होने पर, रूमेटोईट अर्थराइटिस और आस्टियो आर्थराइटिस होने पर, शरीर के जोडों, हड्यों वं मांस्पेशियों में दर्ध होने पर, नियूरोपैथिक दर्ध होन शरीर में नुट्रिशन की कमी होने पर, शरीर में दातों, जोडों और हड्डियों को स्वस्त बनाये रखने के लिए और जो व्यक्ति मिर्गी या दौरों की दवाईयां ले रहे हैं, जैसे फेनोबार बिटल फेनिटोइन उन व्यक्तियों को भी डॉक्तर कैंप D3 को लेने की जरूरत पड़ सकती है, जो व्यक्ति शुद्ध शाकाहारी डाइट लेते हैं, और दूध दही जैसे डेरी प्रोडक्स का सेवन बहुत कम मात्रा में करते हैं, ऐसे व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है, इसलिए ऐसे व्यक्तियों को कैम्प D3 टैबलेट को लेने की जरूरत पड़ सकती है, महिलाओं में मेनोपोस के बाद इस्ट्रोजन हॉर्मोन का प्रोडक्शन कम हो जाता है, जिसकी वजह से महिलाओं में मेनोपोस के बाद कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है, और ऑस्टियो पोरोसिस होने का रिस की सला दे सकते हैं अगर आप ज्यादा मात्रा में प्रोटीन या नमक का सेवन करते हैं तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है क्योंकि प्रोटीन और नमक का सेवन अधिक मात्रा में करने से शरीर से कैल्शियम ज्यादा मात्रा में बाहर निकलता है अगर आपने स्ट steroid दवाओं का लंबे समय तक सेवन करने से osteoporosis हो सकता है। इसलिए osteoporosis होने के risk को कम करने के लिए भी Dr. Camp D3 tablet को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा kidney failure होने पर भी शरीर में calcium की कमी बहुत जल्दी होती है। जिन व्यक्तियों को lactogen tolerance की समस्या है। उन व्यक्तियों में भी calcium की कमी हो सकती है। lactogen tolerance की समस्या होने पर व्यक्ति दूद को अच्छी तरह से पचा नहीं पाता है। जिसकी वज़ा से भी शरीर में calcium की कमी हो सकती है। अगर किसी व्यक्ति को दूद को पीने के बाद पेट में दर्द, पेट में गैस, पेट में भारीपन, दस्त या स्टूल के अंदर fat आती है। तो ये लक्षन lactogen intolerance के हो सकते हैं। अब हम discuss करेंगे कि Camp D3 tablet को कैसे लेना recommended होता है। Camp D3 tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है। Camp D3 tablet को आप हलके गर्म दूद या हलके गर्म पानी के साथ ले सकते हैं। आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को Dr. Camp D3 tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। Camp D3 tablet की डोज, उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको Camp D3 tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। Camp D3 tablet को कितने समय तक लेना चाहिए। या उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग अलग हो सकता है। Camp D3 tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए। दूद में कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। और दूद से बने उत्पात जैसे पनीर और दही में भी कैल्शियम अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसलिए अगर आप अपने शरीर की कैल्शियम की कमी को प्राकृतिक खाद्याय पदार्थों से पूरा करना चाहते हैं। तो आपको इनका सेवन पर्याप मात्रा में करना चाहिए। एक लीटर दूद में लगभग 1300 mg कैल्शियम होता है। अगर कोई व्यक्ति या बच्चा प्रती दिन एक लीटर दूद को दो भागों में बाट कर सुभा शाम पी लेता है। तो उसमें कैल्शियम की कमी नहीं होती है। इसके अलावा मूंग दाल, बादाम, नारियल, सोया बीन, आम, संतरा और आवला भी कैल्शियम से भर्पूर होते हैं। इसलिए इनका सेवन आपको भर्पूर मात्रा में करना चाहिए। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो कैंप D3 टैबलेट एक बहुत ही सुरक्षित दवा है। और ज्यादा तर व्यक्तियों में Camp D3 टैबलेट की वज़ा से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन अगर आप Camp D3 टैबलेट को recommended डोज से ज्यादा डोज में लेते हैं, तो इसकी वज़ा से ब्लड में कैल्शियम का लेवल ज्यादा हो सकता है। जिसको hypercalcemia भी कहते हैं। शरीर में कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुक्सान दायक होता है। कुछ research में यहाँ पाया गया है की ब्लड में कैल्शियम का लेवल ज्यादा होने से दिल से सम्बन्धित रोग होने का रिस्क अधिक हो जाता है। किट्नी में पत्री होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना Camp D3 टैबलेट को ज्यादा डोज में या ज्यादा लंबे समय तक लेने से बचना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि Camp D3 टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। थाइरोइड की टैबलेट और Camp D3 टैबलेट को एक साथ नहीं लेना चाहिए। क्योंकि thyroid की tablet और CAMP D3 tablet को एक साथ लेने से thyroid की tablet का अवशोशन कम हो सकता है, जिसकी वजह से thyroid की tablet की प्रभावशीलता कम हो सकती है. अगर आप thyroid की tablet को लेते हैं, तो आपको thyroid की tablet और CAMP D3 tablet में 8 से लेकर 10 घंटे का गैप रखना चाहिए. kidney की कोई समस्या होने पर और kidney में पथरी होने पर CAMP D3 tablet को डॉक्टर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए. आपको CAMP D3 tablet को लेते समय iron के supplement लेने से बचना चाहिए. क्योंकि calcium के साथ iron के supplement लेने से calcium शरीर में iron के अवशोशन को रोख सकता है. विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कैंप D3 टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.